असलाम औरेकुम प्यारे बच्चों आज हम आपको डिजिटल आर्ट में एपल बनाना सिखाएंगे अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए चलिए देखते किस तरह बनाते हैं एपल देखिए आउटलाइन क को इस तरह से कर बलाइन बनाकर डंठल बनानी है पत्ता बनाने से पहले थोड़ा बाहर निकालिए और इस तरह बनाईए पत्ता यह हो गई सेव की मुकमल आउटलाइन चलो कलर भर रहे हैं इसमें हां देखिए कलर भरने की जो टेक्निक है वो इसमें बताई गई है कि वीडियो को आखिर तक देखिए कि कलर किस तरह बरा जाता है अक्सर बच्चे एक ही कलर भर कर एपल को जो शेप होता है उसको खत्म कर देते हैं हम जो बना रहे हैं वह एक्च्वल लुक लगना चाहिए उसका इसलिए कलर किस तरह भरते हैं यहां पर हम आपको बता रहे देख़ें जो बडर का लार होता है न आपर तोड़ा डार्क रिल्गट रखते और जैसे जिसे हम बीच में आते हैं उसको लाइट करते हैं और कोई हिस्सा ऐसा होता है जो शाइन करता है तो उस हिस्से को हम वाइड बताते हैं कैसे लगे कि वो चमक रहा है यहाँ पर देखी बीच में हमने यह जो सफ्ध हिसा छोड़ा है यह सेप की जो चमक है वो दिखलाने के लिए बीच में और थोड़ा लाइट करते हैं लाइट करने के लिए आप कलर में वाइट मिक्स कर सकते हैं या यलो यलो से थोड़ा ओरेंज होता है और वाइट अगर आप रेड में मिक्स कर रहे हैं तो वह पिंक होंगा देखे भी बॉर्डर का हिस्सा जो उसको और थोड़ा डार्क करते हैं बीच में और थोड़ा रेड करते हैं यह यह पिर आंगि लास्ट का जो फोटे इसे डार्क बताना पड़ता है जिसलिक वयसे यह से ल Algत है कि में दिखता है भी आप मिलेख है आठ अचिया जो हिस्सा थोड़ा अंधिरे में होता है उसे ब्लैक बताना पड़ता है यह दिखे लग रहा है कि जैसे सेव है जैसे से बहतर भी कलर किया जा सकते हैं अब हम पत्ते में रंग भरते हैं दिखे पत्ते में उपर से शुरू करेंगे हम और उपर ग्रीन से स्टार्ट करेंगे पहले थोड़ा डार्क रखेंगे उसके बाद उसे लाइट करते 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 निचे लाएगे यहाँ पर हमने थोड़ा डार्क कलर यूज़ किया है ग्रीन में अब देखिए लाइट करते वे ला रहे हैं अब थोड़ा इसमें यलो मिक्स किया हमने और यह लास्ट में और ज्यादा यलो मिलाकर सपिस्टा कर दिया इसे मिक्स कलर मिक्स करना होता है यह लखी रहे हैं जो पत्य में होती है और आखरी का हिस्सा थोड़ा कलर बाहर निकल गया उसे और कलर देकर हम शेप में ले लेते हैं देखिए इस तरह यह हमारा एपल तयार हो गया है अगले वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब पर फिर मिलते हैं इंशाल्ला